हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, सब कुशल मंगल होंगे। तो दोस्तों आ, आप देख सकते हैं यह एक छोटा वाला टैंक है हमारा, जो जिसमें फ़िश रहती हैं, आप देख सकते हैं। तो यही था हमारे पास सबसे पहले वाला टैंक और इसमें छोटी छोटी ही जो फ़िश है। और यह वाला फ़िश अब मेरे भाई के घर पर है, यह वाला टैंक फ़िश का छोटे वाले भाई के घर पे आप देख सकते हैं। तो कितनी सुंदर सुंदर फ़िश है ना इसके अंदर, बिल्कुल छोटी छोटी फ़िश है, बहुत ही क्यूट लग रही हैं। मुझे अच्छी लगी इसलिए मैंने आपके साथ यह शेयर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं तो कितनी प्यारी हैं। और जैसे ही हाथ लगाओ सारी की सारी एक साथ इकट्ठी हो जाती हैं एक ही कोने में। और यह वाला है मेरे घर पर, जो मेरा बड़ा वाला टैंक है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर भी ये जो फ़िश है, यहाँ पर बड़ी बड़ी फ़िश है और जो मेरे भाई के घर पर है वह उसमें छोटी छोटी है। तो छोटा टैंक है, छोटी छोटी फ़िश है और ये बड़ा वाला टैंक है तो इसमें बड़ी फ़िश है, आप देख सकते हैं। यह भी छोटी छोटी थी, आ, बिल्कुल छोटी छोटी जो बच्चे होते हैं आ, उसी तरह से थी पहले ये, और अब ये काफ़ी बड़ी हो गई हैं, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये बिल्कुल छोटी ही दिख रही हैं, वैसे ये बहुत बड़ी हैं, काफ़ी मतलब कह सकते हैं काफ़ी मोटी मोटी भी हैं दो तीन इनमें। और अब मैं इनका ये जो ऑक्सीजन बंद करके इनको दाना डाल देती हूँ, जो कि इनको दाना डालना होता है। आ, पहले मैं इसमें दो टाइम दाना डालती थी, लेकिन एक टाइम का नियम बनाया है और ये उससे ये ठीक रहती हैं। यदि हम दो टाइम दाना डाल देते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम आती थी इनको, और जब से एक टाइम दाना डालती हूँ तो ये ठीक रहती हैं, बिल्कुल सही से आप देख सकते हैं। तो ऑक्सीजन बंद कर दी है, दाना डाल दिया है, आप देख सकते हैं। आ, सारी ही फ़िश दाना खाने लगी हैं एकदम से। अब ये आराम से दाना खाएंगी, क्योंकि ट्वेंटी फोर घंटे के बाद ही इनको मैं दाना डालती हूँ। जैसे अब मॉर्निंग में डाला है तो अगली मॉर्निंग में ही इनको मैं दाना डालूंगी, आप देख सकते हैं। तो यह है छोटे शैतान जी, जो कि इनको शीशे में से पकड़ के देख रहे हैं, आप देख सकते हैं। बाहर से बिल्कुल उनके मुंह पर हाथ लगाया हुआ है और ये मछलियाँ अपना दाना खा रही हैं, आप देख सकते हैं। यह एक मछली देखो, यह वाली जो फ़िश है, यह एक क्लीन क्लीनर फ़िश है, जो कि हमारे टैंक के अंदर जो गंदगी हो जाती है उसको खाती है और ये दाना भी खाती है। आप देख सकते हैं इसका मुंह ना कैसा है नीचे की तरफ, और बहुत ही सुंदर लगती है। तो यह थी मेरी फ़िश, कैसी लगेंगी आपको कमेंट में ज़रूर बताना। आई होप आपको पसंद आएंगी मेरी फ़िश। और उसके बाद आ, मतलब मेरे जो बच्चे हैं घर पर ही रह रहे हैं, लॉकडाउन है, तो मेरा जो बड़ा वाला बेटा है, छोटा वाला, ये दोनों मतलब थोड़ा लेट उठते हैं। घर का टोटली काम हो गया है और ये उठते नहीं हैं, तो इसलिए मेरी बेडशीट यानी कि जो मेरा बिस्तर है वो चेंज नहीं हुआ था और बाकी सारे काम मेरे घर के हो गए थे। तो उस जब वो उठ गए हैं और उनको भेज दिया मैंने नहाने के लिए।
और आप देख सकते हैं अब मैं इनको यहाँ पर बेडशीट चेंज कर देती हूँ जो कि मेरी गंदी हो रही थी। आ, गंदी नहीं कह सकती हूँ क्योंकि जब कई दिन हो जाते हैं तो मैं बदल ही देती हूँ, वरना जब साफ़ रहती है तो उसे हर रोज़ झाड़ के भी बिछा देती हूँ। और गंदी थोड़ा सा हल्का फुल्का बच्चे गंदे कर देते हैं तो मैं उसको चेंज कर देती हूँ, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बेडशीट अपनी बिछा दी है। आ, अच्छी तरह से आ, मतलब जो बेड का सिरियाना होता है उसको अच्छी तरह से साफ़ करके आ, फिर मैंने ये बेडशीट लगा दी है क्योंकि यही काम बचा था, बाकी घर के काम हो चुके हैं, खाना बनाना रह गया है तो अब मैं आगे के काम कर लूँगी। पहले इसको बिछा देती हूँ क्योंकि बच्चे ना आराम से बैठ जाएँगे। और आप देख सकते हैं यह छोटे वाले शैतान जी हैं, इनको बस कि जैसे ही बिस्तर चेंज होता है फट से कूद के ऊपर आ जाते हैं, सही से करने भी नहीं देते हैं, आप देख सकते हैं। तो यह आकर के बैठ गए हैं, जैसे ही चेंज किया है मैंने बिस्तर को। और अभी छोटा बड़ा वाला बेटा नहा रहा है और यह शैतान जी को थोड़ी देर में मैं नहलाऊंगी क्योंकि ये थोड़ा सा लेट उठते हैं दोनों भाई, आप देख सकते हैं। तो ये इधर उधर कुचल कूद कर रहा है। आ, दोस्तों ये बच्चों ने कहा था दो दिन पहले मुझसे कि मम्मा मुझे मोमोज़ हमें मोमोज़ खिला दो, आ, बाहर से नहीं ला के दे सकती इसलिए मैं घर में बना रही हूँ। और उसके लिए सारे सामान मैंने तैयार कर लिए हैं जिससे मैं मनो मोमोज़ बनाऊंगी, सॉरी। तो ले ली है ये बंद गोभी जिसको दिखा रही हूँ, इसको घिस लिया है। और गाजर ले ली है, इसको भी मैंने बारीक बारीक घिस लिया है। प्याज ले ली है, इसको भी बारीक बारीक कट कर लिया है। और अदरक लहसुन का बना रही हूँ पेस्ट, जो चीज़ें हैं घर में हैं उन्हीं से बना रही हूँ। जैसे कि अभी मेरे पास सोयाबीन नहीं है, आ, जो कि मोमोज़ के अंदर सोयाबीन का भी यूज़ करते हैं, वह नहीं है तो मैं उसको नहीं डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं। तो अदरक लहसुन का मैंने काट करके नहीं पेस्ट बना लिया है ताकि अच्छे से खुशबू आए उसके अंदर। और यह वाला बर्तन ले लिया है मैंने, आ, मतलब जो मोमोज़ की जो चटनी बनाते हैं, आ, मैं चटनी बना रही हूँ। तो ले ली है ये आ, करीब करीब आठ या आठ या आठ दस के करीब ये रेड मिर्ची है साबुत। गर्म पानी कर लिया है, उसमें बॉयल करने डाल दी है। और ले लिए हैं टमाटर। तो ये तीन बड़े टमाटर हैं जिनको मैंने बड़े बड़े पीसेस में काट लिया है और उसी पानी के अंदर जिसमें मेरी मिर्ची है उसी के अंदर ये डाल दिए हैं टमाटर। और ये अच्छी तरह से बॉयल हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इनको मैंने निकाल लिया है। और ये टमाटर का ये जो ऊपर का हिस्सा होता है, ये हार्ड पार्ट होता है इसका, इसको मैं निकाल दूंगी। आप देख सकते हैं अभी गर्म है ये। तो चटनी बना लेती हूँ पहले मैं। और आप देख सकते हैं तो मैंने ऑयल डाल दिया कढ़ाई में और ऑयल डाल दिया है तो थोड़ा सा अदरक लहसुन इसमें मैंने पेस्ट डाल के भून लिया है और थोड़ी सी डाल दी है इसमें मैंने ये आप देख सकते हैं ये मिर्ची मिर्ची डाल दी है इसमें मैंने।
जब ये।
आ, मतलब अदरक लहसुन का पेस्ट भुन गया था तो इसमें मैंने सोया सॉस डाली थी जो मैंने अभी बताना भूल गई हूँ। उसके बाद जो मैंने टमाटर और मिर्ची बॉयल किए थे उनको पीस लिया था अच्छी तरह से मिक्सचर में और वो डाल दिए हैं। और उनको डाल के मैंने अदरक के साथ उनको अच्छी तरह से पका लिया है। और उसमें आप या तो सिरका डाल सकते हैं या लेमन डाल सकते हैं, तो उसी तरह से डाल के मैंने चटनी को कर लिया है रेडी।
और थोड़ी सी क्लिप मेरी वो लगानी मैं भूल गई हूँ, चटनी मेरी रेडी हो गई है। और अब स्टफिंग के लिए जो मोमोज़ के अंदर हम भरेंगे, वह वाली मैं स्टफिंग बना लेती हूँ, आप देख सकते हैं। तो मैंने इसमें कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाला है और ऑयल डाला है उसमें तो थोड़ी सी जो मैंने प्याज कट करके रखी थी प्याज डाल दी है। प्याज जब मेरी थोड़ी सी भुन गई है तो अब इसमें मैं यह वाला अदरक का एक चम्मच से डेढ़ चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और इसको इसको भी मैं अच्छी तरह से भून लूँगी। आप देख सकते हैं प्याज के साथ साथ ही इसको भून लूँगी। बस इसी को थोड़ा सा भूनना है, बाकी चीज़ें को तो बिल्कुल थोड़ा सा भूनना है। बिल्कुल हल्का सा ही जैसे कि रोस्ट करते हैं किसी चीज़ को उस तरह से भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनते हैं इसकी जो स्टफिंग होती है मोमो की भरने के लिए। आप देख सकते हैं तो मैंने इसमें मिला दी है पत्ता गोभी जो मैंने मतलब घिस ली, घिस के रखी थी और ले ली है इसमें गाजर उसको भी मिला दिया है मैंने अच्छी तरह से। अब इन मसालों को अच्छी तरह से मैं धीरे धीरे करके मिला दूँगी और ये थोड़ी सी देर मैंने भून लिए हैं, बस इतना ही पकाना है इनको, आप देख सकते हैं। तो यह मैंने खाली आ, मतलब थाली में ये निकाल लिया है। जब तक ये ठंडा ना हो जाए ठंडा होना हो तब तक इसमें बाकी चीज़ें नहीं मिला सकते हैं। तो अब ये ठंडा हो गया है, तब मैंने इसमें आ, ये ब्लैक पेपर यानी कि जो काली मिर्च का पाउडर है वह डाल दिया है, नमक डाल दिया है। नमक तभी डालें जब ये ठंडा हो जाए और जब जैसे ही हम मोमो बना रहे हों उसी टाइम। अब इसमें मैंने डाल दिया ये आ, मन यानी कि सोया सॉस और इन चीज़ों को मिला करके अच्छी तरह से मैं फिर और यहाँ पर मेरी स्टफिंग हो गई तैयार, आप देख सकते हैं। तो यह बिल्कुल तैयार हो गई है और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से मतलब मेरी रेडी हो गई है। मेरे पास स्टीमर नहीं है जिसमें हम ये स्टीम करते हैं मोमो को, तो मैंने बड़े भगोने में पानी बॉयल होने रख दिया है। मैं इसी में इसको स्टीम करूँगी और यह छेद वाला एक छलना है मेरे पास जो बड़ा है, इसी में मैं हल्का सा ऑयल लगा लूँगी ऊपर। और जो मैंने मोमो रेडी किए हैं और इसकी क्लिप मैं भी ये भी नहीं दिखा पाई हूँ क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी और यह मैंने अंदर कमरे में बनाए थे और मैंने इसकी वीडियो नहीं ले पाई हूँ, लेकिन इसी तरह से बनाए हैं, यही एक डिज़ाइन है। और इसमें मैंने हल्का सा ऑयल लगा लिया, आप देख सकते हैं, ताकि ये चिपके ना। और थोड़ी दूरी दूरी पर मैं ये मोमो रख दूँगी, आप देख सकते हैं इस तरह से सारे मोमो मैं बना रही हूँ अभी और बना के रख लिए हैं। तो जितने इसमें आएँगे छलने के अंदर उतने ही मैं रख के इसको स्टीम कर लूँगी। आप इन्हें स्टीम भी कर सकते हैं, स्टीम करके फ्राई भी कर सकते हैं, जैसा आपका मन हो। आप देख सकते हैं मेरे पानी में बॉयल अच्छी तरह से आ गया है और इस पर मैंने यह वाले मोमो रख दिए हैं, आप देख सकते हैं। और इसको मैं अच्छी तरह से ढक दूँगी और 20 मिनट तक इसको मुझे भाप लगाना है। इससे पहले मैं इसको नहीं देखूँगी, अभी इसमें चेक कर लूँगी लेकिन इनको निकालूँगी नहीं, आ, क्योंकि अच्छे से स्टीम करना है। आ, यह कोई बेचने वाले नहीं है कि बस ऐसे ही निकाल के बेच दो क्योंकि बच्चों को खिलाने हैं। अच्छी तरह से स्टीम हो जाएँ। और जो अच्छी तरह से स्टीम होते हैं वो नुकसान भी नहीं देते हैं, हम उन्हें ऐसे भी खा सकते हैं चट आ, मतलब अपनी चटनी के साथ। तो मोमो मेरे रेडी हो गए हैं, बीस मिनट से ज़्यादा हो गया, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे स्टीम हुए हैं। और यह मेरी चटनी होगी रेडी, आप देख सकते हैं। तो यह इन्हें आ, इस वाली चटनी के साथ भी खा सकते हैं। और देखो मोमो मेरे बहुत अच्छी तरह से स्टीम हुए हैं। और या फिर टमाटो केचप होती है उसके साथ भी खा सकते हैं। तो आज की रेसिपी में मेरी मोमो है, मोमोज़ है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से मैं बारी बारी से सारे स्टीम कर रही हूँ। मिलती हूँ अगली वीडियो में।